आज का टॉपिक है हमारा ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट 2019। अब आपको पता होना चाहिए कि ग्रैंड स्लैम होता क्या है। आपको पता है दुनिया के चार सबसे इंपॉर्टेंट गेम्स हैं जो टेनिस के हैं। एक तो है हमारा ऑस्ट्रेलियन ओपन, जिसकी स्टार्टिंग हुई थी 1905 में। याद है 1905 में एक और इम्पोर्टेंट इंसिडेंट हुआ था, क्या हुआ था? बंगाल का विभाजन। उसके बाद है हमारा फ्रेंच ओपन, ठीक है। अब देखिए इसे क्या लिखा गया, रोनाल्ड गैरोस। तो कभी भी आपसे ये भी क्वेश्चन में पूछ सकता है कि फ्रेंच ओपन नाम ना दे करके क्या पूछेगा, रोनाल्ड गैरोस की शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी 1891 में। उसके बाद है हमारा विम्बलडन ओपन एंड लास्ट में हमारा होता है यूएस ओपन, जिसकी शुरुआत हुई थी 1981 में। अब बात आती है कि हम लोग इसको पढ़ क्यों रहे हैं। तो अगर आप एग्ज़ाम देते हैं तो आपको पता होगा कि ग्रैंड स्लैम से बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। अच्छा, कौन-कौन से टॉपिक हैं जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं? पहला है हमारा कि चलो ठीक है, ग्रैंड स्लैम है तो कौन सा ग्रैंड स्लैम किस क्रम में होता है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दूसरा, कौन सा ग्रैंड स्लैम किस कोर्ट में खेला जाता है। टेनिस जो है वो खेलने के लिए अलग-अलग कोर्ट होते हैं, जैसे हार्ड कोर्ट हो गया, क्ले कोर्ट हो गया, ग्रास कोर्ट हो गया। तो ये भी क्वेश्चन बनता है कि कौन से कोर्ट में खेला जाएगा। उसके बाद आता है कि कौन से प्लेयर ने इसको जीता है, खिलाड़ी ऐसा कौन सा है जिसने ग्रैंड स्लैम को जीता है। और इसके साथ साथ ये भी पूछा जाता है कि वो बिलोंग कहाँ से करता है, ठीक। तो इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा और मैं आपको यकीन दे-, दिलाती हूँ कि मैं आपको इस सभी क्वेश्चन के जवाब पूरी तरीके से रटा दूंगी। तो आप लास्ट तक हमारे साथ बने रहिए। पहले हम लोग डिटेल में चारों ग्रैंड स्लैम पढ़ेंगे एंड उसके बाद हम लोग उसके एमसीक्यू सॉल्व करेंगे कि आपको कितना याद हुआ, नहीं याद होगा तब बताना, ठीक है। तो आप शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें। साथ ही साथ आप हमारी वेबसाइट study ninety one dot co dot in पे विजिट कर सकते हैं और यहाँ पे सभी विषयों के प्रैक्टिस सेट एंड एग्जाम के प्रीवियस ईयर पेपर और मॉडल टेस्ट पेपर भी सॉल्व कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमारा क्या आया है, लॉन टेनिस में ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट 2019। तो पहले आप लोग इस स्क्रीन को पढ़ते भी रहिए। लॉन टेनिस की दुनिया में सबसे प्रतिष्ठित टूर्नामेंटों में चार ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंटों का नाम आता है, जिन्हें क्या कहा जाता है, मेजर। अच्छा, कोई चीज़ एक है तो माइनर है, लेकिन अगर चार चीज़ें एक में मिल गई तो क्या होती है, मेजर। मेजर मतलब थोड़ा सा विस्तृत, बड़ा। और उनके नाम क्या है, Wimbledon Open, US Open, French Open और ऑस्ट्रेलियन ओपन। अगर हम लोग बात करें कि सबसे पहले कौन सा टूर्नामेंट हो, होता था, मतलब शुरुआत किसकी हुई, ये मत सोचिएगा पहले कौन होता है, हम एक साल के नहीं, सबसे पहले कौन सा खेला गया था। तो आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, 1905, 1891, 1877, 1981। इसमें हमारा विम्बलडन ओपन सबसे पहले खेला गया था। उसके बाद 1881 में हमारा क्या खेला गया था? यूएस ओपन। यहाँ पे देखिए गलती से क्या लिखा गया है, 1981, ठीक है। यहाँ पे जबकि होगा क्या हमारा, यहाँ पे होगा हमारा 1881। उसके बाद है हमारा 1891 में फ्रेंच ओपन, ये हमारा सही है। फिर है हमारा कि 1905 में ऑस्ट्रेलियन ओपन की शुरुआत की गई थी। इतना जान लिया। अब आगे आते हैं। सबसे पहले अगर ये हमारा एक साल है तो इस एक साल में सबसे पहले कौन सा गेम होता है हमें वो पढ़ना है। तो आपके हिसाब से क्या होता है? ऑस्ट्रेलियन ओपन ही होगा, क्योंकि मैंने आपको कई बार ये चीज़ें पढ़ाई हैं कि सबसे पहले कौन सा गेम होता है, ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है। अच्छा कैसे होता है ये चीज़ें भी तो पढ़ना जरूरी है। याद कैसे रखेंगे? आज तो हम आपको पढ़ा दिए, आप इसको याद कैसे रखेंगे? तो याद कैसे रखेंगे, आप रीजनिंग तो ज़रूर पढ़ते होंगे, अगर आप एग्ज़ाम देते होंगे तो रीजनिंग ज़रूर पढ़ते होंगे। तो इसको याद करिए ए एफ डब्ल्यू यू। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि कौन सा किस नंबर पे आता है, तो ए वन पे आता है, एफ सिक्स पे आता है, ये ट्वेंटी थ्री पे आता है, ठीक है। और हमारा यू कितने, हमारा यू टी यू वी होता है ना, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग बात कर रहे थे टी यू वी होता है, ठीक। तो यू हमारा आ जाता है 21 पे और डब्ल्यू आ जाता है 23 पे। यहीं पे बस थोड़ा सा आपको समझना है। सबसे पहले आता है ए, तो सबसे पहले क्या खेला जाता है? ऑस्ट्रेलियन ओपन, ठीक। उसके बाद आता है हमारा, यहाँ पे आप देख भी सकते हैं कि ऑस्ट्रेलियन ओपन ग्रैंड स्लैम जो है ये जनवरी में शुरू होता है। तो जनवरी तो पहला ही मंथ होता है हमारा जब भी ईयर स्टार्ट होता है, और शुरुआत हुई है 1905 में। खेला कब जाता है? जनवरी में। और कहाँ पर खेला जाता है, किस मैदान में खेला जाता है? तो हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। और इस बार कब हुआ था? 14 से लेकर के 27 जनवरी मेलबर्न पार्क में हुआ था। इसको याद रखिएगा, कौन से पार्क में होता है? मेलबर्न पार्क में। उसके बाद है दूसरा हमारा, अगर हम लोग बात करें कि किसने जीता है, तो ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता है जोकोविच ने। किसने जीता है? जोकोविच ने। Novak jokovivik ने लगातार 7वीं बार ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब जीता है। याद कैसे करेंगे? तो आप याद करिए मेंस का। इस बार अगर हम लोग मेल की बात करें तो जितने भी मेल हैं एन आर एन आर आप याद कर लीजिए, ठीक है। अब एन आर में क्या है, एन से हो गया हमारा Novak jokovivik, आर से हमारा क्या हो गया, ये हो गया हमारा rafel badal. और हमारे पास टोटल कितने ग्रैंड स्लैम है? 4 ग्रैंड स्लैम है। तो एन से मतलब ऑस्ट्रेलियन ओपन, पहला वाला ग्रैंड स्लैम पुरुष एकल वर्ग का किसने जीता है? Novak jokovivik ने। उसके बाद क्या होता है हमारा फ्रेंच ओपन होता है। फ्रेंच ओपन किसने जीता है? rafel badal ने। अगला होता है हमारा विम्बलडन ओपन, उसको किसने जीता है? Novak jokovivik ने। और उसके बाद वाला rafel badal ने जीता है। समझ में आ गया? अच्छा, अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि महिलाओं का भी यहीं याद करा दिया जाए, तो ठीक है, लीजिए एक अगला ट्रिक है आपके पास, नासा। ये 2019 के लिए ट्रिक है, 20 में मत इसका प्रयोग करना, ठीक। तो नासा से कैसे, देखिए यन से हमारा क्या होता है बताइए, यन से क्या होगा? यहाँ पे होगा हमारा नओमी ओसाका। यन से क्या होगा? नओमी ओसाका। ए से क्या होगा? एस्ले बार्टी। अच्छा, क्रम वही रहेगा, ये ऑस्ट्रेलियन ओपन है, ये फ्रेंच ओपन है, ये हमारा विम्बलडन ओपन है और ये है यूएस ओपन। नाओमी ओसाका हो गया, ए से हमारा एस्ले बार्टी हो गया, एस से हमारा सिमोना हालेप हो गया और उसके बाद बी से हम, बियांका एंड्रेक्यू। अगर आप लोग करंट अफेयर पढ़े होंगे तो मैंने आपको पढ़ाया था बियांका एंड्रेक्यू। इसमें थोड़ा सा आप याद रखिएगा कि बी मत खोजिएगा, एंड्रेक्यू याद कर लीजिए। ये हमारा ए से हो गया बियांका एंड्रेक्यू, ठीक। अब हम लोग डिटेल में चीज़ों को पढ़ते हैं। चलिए, तो महिला एकल वर्ग का खिताब किसने जीता ऑस्ट्रेलियन ओपन ने? नाओमी ओसाका, ठीक। याद कैसे करेंगे? जापान में एक जगह है ओसाका, और नाओमी ओसाका कहाँ से बिलोंग करती हैं? जापान से। हो गया याद। उसके बाद है पुरुष एकल वर्ग। पुरुष एकल वर्ग का खिताब जीता है Novak jokovivik ने, और कब? सर्बिया। अच्छा ये बताइए, जब किसी को ठंडी लगती है, सर्बिया हो गया, साइबेरियन पंछी याद है ना, ठंडी पड़ने के कारण लोग आते हैं तो इंसान बीच में बैठा रहता है तो उसको कम ठंडी लगती है। तो याद कर लीजिए Novak jokovivik कहाँ से बिलोंग करते हैं? सर्बिया से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट स्लाइड की बात करते हैं हम लोग, फ्रेंच ओपन। अब फ्रेंच ओपन के बारे में, अच्छा फ्रेंच का आप कोई भी अवार्ड पढ़ोगे ना उसमें द वर्ड आपको जरूर मिलेगा, ठीक। तो द 2019 फ्रेंच ओपन, जिसे हम लोग रोना, रोलांड गैरोस के नाम से भी जानते हैं, यह क्ले कोर्ट में खेला जाता है। क्ले कोर्ट को हिंदी में कहते हैं लाल बजरी। ये जो बिगनर्स होते हैं प्लेयर, उनके लिए काफ़ी इजी होता है। तो लाल बजरी में कौन सा ग्रैंड स्लैम खेला जाता है? याद रखिएगा फ्रेंच ओपन। लाल बजरी फ्रेंच ओपन, लाल बजरी फ्रेंच ओपन, ठीक। इसकी शुरुआत हुई थी 1881 में। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं हमारे लिए, मई से जून के बीच में खेला जाता है। आप समझ में आया? जनवरी में हो गया हमारा ऑस्ट्रेलियन ओपन, मई जून में होगा हमारा फ्रेंच ओपन। खेला किस मैदान में जाता है? क्ले कोर्ट पे। आइए अब पहले आप इसको मत देखिए, आप यहाँ पे तुरंत नासा लिखिए, बार बार हम लोग को रिवाइज करना है ना। नासा लिखिए, एन आर एन आर लिखिए। चलिए अब हम लोग फिर से पढ़ते हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन महिला में किसने जीता था? नाओमी ओसाका ने, ठीक। अब यहाँ पे फ्रेंच ओपन की बात आई है तो किसने जीता है? एस्ले बार्टी ने। आ गया ना ए, एस्ले बार्टी। ऑस्ट्रेलियन ओपन किसने जीता था पुरुषों में? Novak jokovivik ने। आर आया है, पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता है? rafel badal ने। अब र से राफेल हो गया और बिलोंग कहाँ से करते हैं? स्पेन से करते हैं। हो गया याद फ्रेंच ओपन। चलिए नेक्स्ट पे बात करते हैं हम लोग विम्बलडन ओपन, विम्बलडन चैंपियनशिप। इसको क्या कहते हैं? विम्बलडन या चैंपियनशिप के रूप में इसको जाना जाता है और यह दुनिया का सबसे पुराना टेनिस टूर्नामेंट है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, दुनिया का सबसे पुराना टेनिस टूर्नामेंट कौन सा है? विम्बलडन ओपन। और कई लोगों द्वारा इसे सबसे प्रतिष्ठित भी माना जाता है। यह लंदन के विम्बलडन में ऑल इंग्लैंड क्लब में आयोजित किया जाता है। और ये खेला कहाँ पे जाता है? ये खेला जाता है ग्रास कोर्ट पे, ठीक है। सबसे पहले हार्ड है और सबसे आखिरी वाला भी हार्ड है। कैसे? ऑस्ट्रेलियन ओपन हार्ड है, यूएस ओपन हार्ड है, बीच वाला क्ले कोर्ट हार्ड से थोड़ा सा कम है और उससे थोड़ा सा कम क्या है हमारा ग्रास कोर्ट, जिसे हम लोग कहते हैं घास कोर्ट, ठीक। तो इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1877 में, मई जून और जून जुलाई में इसको खेला जाता है। मई जून में फ्रेंच हो गया, जून जुलाई हो गया हमारा विम्बलडन ओपन। और यह किस मैदान पे खेला जाता है? घास के मैदान पे। फिर से रिवाइज करते हैं, नासा, एन आर, एन आर, नाम सबका पहले एक बार याद रखिए आप, ठीक, सबका नाम याद रखिए। यहाँ पे Naomi Osaka, Ashleigh Barty, Simona Halep, Bianca, यहाँ पे होगा हमारा बियांका एंड्रेस्कू। बस यही थोड़ा सा आपको पेचीदा लग रहा होगा। फिर यहाँ तो सिंपल है, Novak जोकोविच, Rafael Nadal, Novak जोकोविच, Rafael Nadal. Third number पे आया विम्बलडन, थर्ड नंबर का है, तो मेल का किसने जीता है एकल वर्ग का? नोवाक जोकोविच ने जीता है। महिला में यस आया है तो एस से क्या हो गया हमारा सिमोना हालेप, और मोना मानिया से बिलोंग करती हैं। कैसे? मोना मानिया से बिलोंग करती हैं, सिमोना हालेप रोमानिया से बिलोंग करती हैं। गुड, चलिए नेक्स्ट है हमारा लास्ट है और यही है हमारा शुरुआत कब हुई है यूएस ओपन की? शुरुआत हुई है 1881 में। और यह खेला कब जाता है? तो अगस्त से सितंबर, महीना कौन सा चल रहा है? सितंबर। तो यूएस ओपन जितने हमारे चारों ग्रैंड स्लैम में कंप्लीट हो गए हैं तो ऑब्वियस सी बात है इसको पढ़ेंगे। या किस कोर्ट पे खेला जाता है? हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है, ठीक। अब हम लोग देखते हैं इसको जीता किसने है, फिर से रटेंगे एक बार, नासा, एन आर, एन आर, ठीक। पहले सबका नाम बोलते हैं। यहाँ पे हो गया हमारा Naomi Osaka, Ashleigh Barty, Simona Halep और ये क्या हो गया हमारा बियांका एंड्रेस्कू। एंड्रेस्कू अब ये लास्ट है तो ये महिला एकल का किसने जीता है? बियांका ने। और बियांका को जब मैं आपको करंट अफेयर पढ़ा रही थी मैंने याद कराया था बियांका कनाडा, याद कर लीजिए यांका कहाँ से हैं? कनाडा से हैं। और राफेल नडाल तो स्पेन से हैं, ठीक। तो पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता है? राफेल नडाल ने जीता है। और ये बिलोंग कहाँ से करते हैं? स्पेन से बिलोंग करते हैं, ठीक। सारी चीज़ें समझ में आ गई। आइए एक बार अच्छे से हम लोग यहाँ पे रिवाइज कर लेते हैं। अब मैं यहाँ पे लिख भी देती हूँ, नासा, एन आर, एन आर, ठीक। चलिए एन से नाओमी ओसाका, ऑस्ट्रेलियन ओपन का किसने जीता है? नाओमी ओसाका। बिलोंग कहाँ से करती हैं? ओसाका पड़ता है जापान में और ये बिलोंग करती हैं जापान से। फिर है नोवाक जोकोविच, बीच में बैठने वाले को सर्दी कम लगती है तो नोवाक जोकोविच कहाँ से बिलोंग करते हैं? सर्बिया से। और इन दोनों ने जीता है महिला और पुरुष एकल ऑस्ट्रेलियन ओपन का। फिर आता हमारा फ्रेंच ओपन, इसमें महिला एकल का जीता है एस्ले बार्टी ने। बिलोंग कहाँ से करती हैं? ऑस्ट्रेलिया। अच्छा, कैसे याद करेंगे? असले बार्टी याद कर लीजिए, असले ऑस्ट्रेलिया, ठीक। तो एस्ले बार्टी कहाँ से बिलोंग करती हैं? ऑस्ट्रेलिया से। बाकी राफेल नडाल को आप जानते हैं कि ये स्पेन से बिलोंग करते हैं। मोना मानिया, ठीक। यहाँ पे आ गया हमारा विम्बलडन। विम्बलडन ओपन किसने जीता है? सिमोना हालेप ने महिलाओं का, और पुरुषों का एकल जीता है नोवाक जोकोविच ने। उसके बाद है हमारा यूएस ओपन, तो इसमें महिला एकल वर्ग का खिताब जीता है बियांका आंड्रेस्कू ने और ये बिलोंग करती हैं कनाडा से। पुरुष एकल वर्ग का जीता है राफेल नडाल ने, ठीक। अब थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं टॉप थ्री, सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम किसने जीते। अगर ये क्वेश्चन पूछ ले तो अब तक सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम जीता है रोजर फेडरर ने, कुल 20 ग्रैंड स्लैम। और रोजर फेडरर कहाँ से बिलोंग करते हैं? स्विट्जरलैंड से, ठीक है। उसके बाद है हमारा राफेल नडाल ने जीता है जो कि स्पेन के, इन्होंने कुल 19 ग्रैंड स्लैम जीते हैं। और नोवाक जो कि जोकोविच जो कि सर्बिया के हैं, इन्होंने 16 ग्रैंड स्लैम जीते हैं। अगला हमारा मार्गरेट कोर्ट, ये ऑस्ट्रेलिया की हैं और इन्होंने कुल, देखिए मेल का भी रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया, इन्होंने कुल 24 ग्रैंड स्लैम जीते हैं। नाम जरूर याद रखिएगा, मार्गरेट कोर्ट। अच्छा, नाम भी बड़ा खतरनाक है, मार देंगे तब, मार देंगे तो ऑब्वियस सी बात है सबसे शक्तिशाली होंगे। तो मार्गरेट कोर्ट ये ऑस्ट्रेलिया की हैं और इन्होंने जीता है 24 grand slam. Serena Williams second number पे हैं, इन्होंने जीता है 23। और स्टेफी ग्राफ ये जर्मनी की है। तो ये टॉप टू और इसमें टॉप थ्री, क्योंकि ये तीनों खिलाड़ी बहुत ज़्यादा फेमस है और इनसे एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। अब क्वेश्चन को सॉल्व किया जाए, आइए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलिए, क्वेश्चन है हमारा पहला, साल भर चलने वाले टेनिस ग्रैंड स्लैम का सही क्रम क्या हो गया? आपके पास 10 सेकंड का टाइम मैं आपको दे रही हूँ और आपको कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर देना है। देखिए आप लोग पढ़ते हैं ना तो थोड़ा सा हाथ भी चलाया करिए, हम लोग भी हाथ चला के पढ़ाते हैं, ठीक। तो बताइए इसमें हमारा सही आंसर क्या होगा? सोच लिया? चारों ऑप्शन बड़े हैं इसलिए मैं आपको ज़्यादा टाइम दे रही हूँ कि आप अच्छे से सोच सके इसके बारे में। तो बताइए यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? सबसे पहले क्या होगा? ए ऑस्ट्रेलियन ओपन, ठीक। उसके बाद एफ सिक्स फ्रेंच ओपन, उसके बाद है हमारा विम्बलडन ओपन एंड उसके बाद है हमारा यूएस ओपन। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर टू। जितने लोगों ने सही किया उन सबको मिलते हैं एक नंबर। नेक्स्ट है हमारा फ्रेंच ओपन 2019 का महिला एकल का खिताब किसने जीता है? फ्रेंच ओपन की बात हो रही है, तुरंत माइंड जाना चाहिए। चलो मैं हेल्प कर देती हूँ, यहाँ पे हो गया नासा और यहाँ पे हो गया एन आर एन। अच्छा महिला की बात हुई, चलो इनको काट देते हैं। बताइए ऐसे क्या होगा हमारा? एस्ले बार्टी होगा। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? एस्ले बार्टी ने जीता है फ्रेंच ओपन। नेक्स्ट है हमारा विम्बलडन ओपन 2019 का पुरुष एकल की बात आई है, विम्बलडन, तो बताइए एन आर एन आर क्या होगा? नोवाक जोकोविच। ये तो एकदम इजी होगा, सबके नाम पे होगा। और ये बिलोंग कहाँ से करते हैं? सर्बिया से बिलोंग करते हैं।
फिर हमारा कि विम्बलडन ओपन 2019 का महिला एकल का खिताब किसने जीता है? विम्बलडन की बात कर रहा है तो लिख लिया जाए नासा। चलिए आप तो बता ही सकते हैं, जापान की हैं नाओमी ओसा, सॉरी सिमोना हालेप हैं। यस से क्या होगा हमारा? सिमोना हालेप हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा यूएस ओपन 2019 का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? यूएस सबसे आखिरी, तो र से क्या होगा? राफेल नडाल, और इन्हीं दोनों ने मिलकर तो सारा जीता है, तो राफेल नडाल हो जाएगा हमारा सही आंसर। उसके बाद है हमारा यूएस ओपन 2019 का महिला एकल का खिताब किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, तो महिला एकल का खिताब कौन जीतेंगे? यहाँ पे लिख लीजिए नासा। ठीक, अब बताइए क्या आया है लास्ट में? ए आया है। एक ये तो हम लोग पढ़ चुके हैं असले बाटी को, दूसरा मैंने बताया था एंड्रेस्कू, करंट अफेयर में भी मैंने पढ़ाया था बियांका, ये बिलोंग कहाँ से करती हैं? कनाडा से। नेक्स्ट है हमारा निम्न में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? नाओमी ओसाका, जापान में पड़ता है हमारा ओसाका। एक तो मैंने बता दिया, अब बताइए सही कौन सा नहीं है, जल्दी से बताइए। Ashleigh Barty Australia, Simona Halep Mona मानिया से बिलोंग करती है, बियांड्रा कहाँ से बिलोंग करती हैं? कनाडा से बिलोंग करती हैं। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। उसके बाद हमारा कौन सा विकल्प सही नहीं है? Novak जोकोविच, Novak जोकोविच बिलोंग करते हैं, बीच में बैठे हैं तो सर्दी नहीं लगेगी, सर्बिया से। राफेल नडाल बिलोंग करते हैं स्पेन से। Roger Federer, Roger Federer belong करते हैं ऑस्ट्रेलिया से। नहीं, रोजर फेडरर मैंने आपको बताया था ये स्विट्जरलैंड से बिलोंग करते हैं। कहाँ से? स्विट्जरलैंड से। तो सही आंसर क्या होगा हमारा? Roger Federer. और आपको याद आया महिलाओं में तीसरी रैंक ग्रैंड स्लैम जीतने में किसकी है? पीट सैम्प्रास की। और नंबर वन पे कौन है? मारने वाला याद है ना, वही। चलो उसके बाद हमारा अब तक सबसे अधिक बार एकल ग्रैंड स्लैम का खिताब किसने जीता है? बताइए यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? अब तक सबसे अधिक बार किसने जीता है? तो रोजर फेडरर ने जीता है सबसे अधिक बार। उसके बाद इस महिला की बात आई है तो महिला का हम लोगों ने बताया कि यहाँ पे किसने जीता है? मार्गरेट कोर्ट ने जीता है, जो कि बिलोंग करती हैं ऑस्ट्रेलिया से। आप यहाँ पे हमारी वेबसाइट पे आपको PDF भी मिल जाएगा ताकि आपको रिवीजन करने में इजी हो। इसके साथ साथ आपको एमसीक्यू के फॉर्मेट में भी मिल जाएगा, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। दो से दो से तीन मिनट लगेगा, आप दस क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर लेंगे। तो दो तीन बार आप प्रैक्टिस कर लीजिए, एग्जाम में अगर ये सब क्वेश्चन बनेंगे तो आपका बाहर नहीं जाने वाला है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। और मैं बार-बार कहती हूँ कि अगर आप नए, अच्छा पुराने लोगों को लगता होगा कि मैम बार-बार एक ही बात, अरे रोज़ नए लोग भी तो जुड़ते हैं, उनको भी तो पता चलना चाहिए कि वेबसाइट बनी है। आप वेबसाइट पे जाइए, वहाँ पे सभी ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट अवेलेबल हैं, चैप्टर वाइज अवेलेबल हैं।
और एग्ज़ाम वाइज भी। तो जो भी आपके लिए सुटेबल हो आप वहाँ पे प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर सकते हैं। इसके अलावा आप क्लास नोट्स भी वहाँ से परचेज कर सकते हैं और ब्लॉग भी पढ़ सकते हैं। ठीक, तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर करना और कैसा लगा आज का वीडियो इसके बारे में कमेंट ज़रूर करें। Thank you friends, thank you so much.